श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। दोस्तों, ये दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। इस दिन आपको धन की कोई कमी नहीं होगी। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। पैसा आपके लिए आएगा। इस समय में फिजूल के खर्चे भी नहीं होंगे। आपकी चतुराई, आपकी मधुर वाणी इस समय में लोगों को प्रभावित करेगी। इस समय में आपको पुत्र पुत्रियों का सुख भी प्राप्त होगा। आपकी संतान इस समय में आपके कहे में रहेगी, आपको सपोर्ट करेगी, आपको कोई बड़ी खुशखबरी भी दे सकती है। इस समय में मित्रों का भी आपको सपोर्ट मिल रहा है। मित्र आपकी सहायता के लिए आगे आएंगे। इस समय में आपके नए रिश्ते कायम होंगे, नए मित्र बनेंगे और जो भी सोचोगे, जो भी चुनोगे उसमें आप सही करोगे। लव रिलेशनशिप के लिए भी ये दिन शुभ साबित होगा। आपको अच्छा जीवन साथी इस समय में मिल सकता है। इस समय में सरकारी अधिकारियों के साथ आपका उठना बैठना होगा। इस समय में आपको उच्च पद की प्राप्ति होगी। सरकारी काम जो रुके हुए हैं वो जरूर पूरे होंगे। मान प्रतिष्ठा की बढ़ोतरी होगी। इस समय में समाज में आपकी प्रसिद्धि चारों ओर फैल सकती है। राजनीति में इंटरेस्टेड लोगों के लिए भी ये दिन बेहतरीन साबित होगा। इस समय में नौकर चाकर और वाहन का सुख आपको मिल रहा है। इस समय में नया वाहन लेना चाहते हो या भूमि लेना चाहते हो तो दिन इन चीज़ों के लिए उपयुक्त साबित होगा और ये सब आपके लिए लकी साबित होगा। भूमि से आप इस समय में धन एकत्रित कर पाओगे। इस दिन पर अगर आप नई भूमि लेते हो तो वो आपके लिए भाग्यशाली साबित होगी। ये समय विद्यार्थियों के लिए भी बेहतरीन रहेगा। पंचम भाव पर दृष्टि होने से आप इस समय में पढ़ाई में कॉन्सेंट्रेट कर पाओगे, अपने लिए सही फैसले ले पाओगे। टीचर्स का और परिवार का सपोर्ट भी आपको जरूर मिलेगा। जिन स्टूडेंट्स की पढ़ाई रुक गई थी वो दोबारा से एक नई शुरुआत कर सकते हैं और जब वो नई शुरुआत होगी तो आप कभी रुकोगे नहीं। अगर सेहत की बात करें तो इस समय में आपकी सेहत अच्छी रहेगी, स्वस्थ रहोगे, पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है। इस समय में आपकी चुस्ती स्फूर्ति देखने वाली होगी। काम करने की गति बढ़ेगी, काम करने की क्षमता बढ़ेगी, मन भी प्रसन्न रहेगा। इस समय में व्यापारियों को खास लाभ होने वाला है। यह दिन आपके लिए खास रहेगा। अगर आप इस दिन कोई प्लान करते हो तो उसमें सफलता जरूर मिलेगी। इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक मुनाफा हो सकता है। इस समय में आपको अपने मित्रों का, सहकारियों का और साथ ही साथ बिजनेस पार्टनर्स का भी पूरा लाभ होगा, जिनकी मदद से आप अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे। इस समय में आपको विदेश से बड़ा लाभ हो सकता है। विदेशी जमीन से धन कमाने का मौका भी इस समय में आपको मिल सकता है। इस समय में जो स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देना चाहते हैं उनके लिए भी ये दिन काफी शुभ साबित होने वाला है। इस दिन आप कुछ प्लान करोगे तो उसमें कामयाबी आपको जरूर मिलेगी। इस दिन आपके लिए सफेद और ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और इस दिन आठ अंक आपके लिए लकी साबित हो सकते। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है।
लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का राशिफल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में आगे वो बताया गया है। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल है नवंबर 2020 का कुम्भ राशि के लिए। जी हाँ, कुम्भ राशि का नवंबर 2020 का राशिफल। दोस्तों, इस राशिफल में हम जानेंगे नवंबर महीने में कुम्भ राशि के लिए आपका कामकाज का क्षेत्र, आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो है वो कैसे रहने वाली है, आपकी आर्थिक स्थिति कैसे रहेगी, नवंबर महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, नवंबर में आपकी लव लाइफ और मैरिड लाइफ कैसे रहेगी। साथ ही दोस्तों देखेंगे कि नवंबर में आपकी फैमिली लाइफ कैसे रहने वाली है और लास्ट में एक छोटा सा उपाय जानेंगे वो आप इस महीने कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का राशिफल। दोस्तों, इस महीने चार ग्रह सूर्य, शुक्र, बुध और बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे। इन ग्रहों के राशि परिवर्तन की वजह से आपके नवम, दशम और द्वादश भाव सक्रिय अवस्था में रहने वाले हैं और इन्हीं भावों के कारकत्वों के हिसाब से आपको फलों की प्राप्ति होगी। दोस्तों, नवम भाव काल पुरुष की कुंडली में धनु राशि का होता है और इससे हम धर्म और पिता के साथ आपके संबंधों पर विचार करते हैं। दशम भाव जो होता है वो काल पुरुष की कुंडली में मकर राशि का होता है और इससे आपके कर्मों के बारे में विचार किया जा सकता है। वही कुंडली में जो द्वादश भाव है मीन राशि का होता है और इससे विदेश यात्राओं और हानि के बारे में विचार किया जा सकता है। दोस्तों, इस महीने यानी नवंबर महीने में कुम्भ राशि के लिए करियर के क्षेत्र में आपको सामान्य रिजल्ट मिल सकते हैं। हालांकि कुम्भ राशि के कुछ जातकों को इस साल विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। दोस्तों, आर्थिक पक्ष में सुधार करना चाहते हैं तो आपको सोच समझकर पैसा इस महीने खर्च करना होगा। जी हाँ, पैसा खर्च करते वक्त आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत रहेगी। इस माह आपको अपने पिता के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि उन्हें कोई स्वास्थ्य परेशानी होने की संभावना रहेगी। तो आइए सब विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपका कार्यक्षेत्र नवंबर 2020 में कैसा रहने वाला है। दोस्तों, अगर प्रोफेशनल लाइफ की बात करते हैं, कार्यक्षेत्र की बात करते हैं, तो ये माह आपके लिए सामान्य रहने की उम्मीद है।
इस महीने आप अपने सहकर्मियों के साथ बहुत अच्छे से व्यवहार करेंगे, जिसके कारण सहकर्मियों से आपकी मित्रता बढ़ेगी। आपके जो जूनियर्स हैं उनको भी आप काम के सिलसिले में कोई भाषण दे सकते हैं। आपका जो स्पष्ट नजरिया इस महीने रहेगा उसे सहकर्मी पसंद करेंगे। काम के प्रति आपका जो रुझान है वो बहुत सकारात्मक इस महीने रह सकता है और उस वजह से आपका बॉस भी आपसे बहुत खुश रहेगा। दोस्तों, अगर आप अभी तक बेरोजगार हैं तो इस महीने आपकी मेहनत रंग ला सकती है और आपको नई जॉब लगने की पूरी संभावना इस महीने बन रही है। जिन जातकों की जॉब कुछ समय पहले ही लगी है उन्हें काम के प्रति ज्यादा एकाग्र होने की जरूरत रहेगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन नवंबर 2020 में कैसे रहने वाली है। दोस्तों, नवंबर महीने में कुम्भ राशि के जातकों को अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए मेहनत करनी होगी। जी हाँ, मेहनत तो आपको इस महीने करनी ही होगी। इस महीने आपको खर्चों पर लगाम लगाना भी बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। बचत करने के लिए अच्छा बजट प्लान आपको बनाने की जरूरत पड़ेगी। अगर आपको लगता है कि आप बचत करने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं तो आपको अपने घर वालों की मदद लेनी चाहिए या अपने जीवन साथी का सहयोग लेना जरूरी रहेगा। इस महीने कुम्भ राशि के कुछ जातक अपने परिवार के साथ धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। कुछ ऐसा विचार बन सकता है और अगर यात्रा पर जाते हैं तो वहां पर भी काफी धन खर्च होने की संभावना है। हालांकि ये यात्रा आपके लिए मानसिक रूप से बहुत सुखद रह सकती है। अगर आप काम के संबंध में किसी यात्रा पर जाते हैं, किसी ट्रिप पर जाते हैं तो वहां पर भी धन खर्च करना पड़ सकता है। हालांकि ये पैसा आपको वापस जरूर मिलेगा, लेकिन समय लगेगा। दोस्तों, इस महीने पैतृक संपत्ति को लेकर घर के लोगों के बीच मतभेद हो सकते हैं। इन मतभेदों को दूर करने के लिए आपको घर के वरिष्ठों के साथ बैठकर बातचीत करनी चाहिए। समस्या का हल अवश्य मिलेगा, बस सकारात्मक रूप अपनाएं। नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लिए अगर स्वास्थ्य की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं तो इस महीने आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा। जी हाँ, खासकर कान और फेफड़ों से संबंधित कुछ समस्याएं आपको इस महीने परेशान कर सकती है। इसके साथ ही आंखों में भी कुछ परेशानियां आने की संभावना है। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर के सामने बैठकर काम करते हैं तो बीच-बीच में आपको अपनी आंखों को ठंडे पानी से धोना चाहिए। इससे आपके आंखों पर होने वाले बुरे असर का प्रभाव कम होगा। ये माह आपको ज्यादा तला भुना खाने या बाहर खाना खाने से भी बचना चाहिए। वाहन चलाते समय भी इस सम-, इस महीने आपको सावधानी बरतनी जरूरी रहेगी। अगर आपको पेट से जुड़ी समस्याएं हैं तो इन्हें दूर करने के लिए आपको मंडूकासन, नौकासन और प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। इन आसनों को करने से आपको कई लाभ मिलेंगे। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लिए लव लाइफ कैसे रहने वाली है और मैरिड लाइफ कैसे रहने वाली है। दोस्तों, लव लाइफ के लिए और मैरिड लाइफ के लिए ये माह सामान्य रहने की संभावना है। इस महीने में जीवन साथी की माता के साथ आपकी कहा सुनी होने की संभावना भी रहेगी। उस वजह से घर का माहौल थोड़ा संजीदा हो सकता है। इस महीने आपको अपने गुस्से पर काबू रखना चाहिए और ऐसी बातों को बोलने से बचना चाहिए जिससे कोई आहत हो जाए। इस राशि के कुछ जातकों को अपने जीवन साथी के साथ घूमने का मौका भी इस महीने मिलेगा, जिससे रिश्तों में नयापन आएगा। आप अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ इस महीने किसी धार्मिक स्थल पर घूमने भी जा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं पारिवारिक जीवन, फैमिली लाइफ नवंबर 2020 में कैसे रहने वाली है। दोस्तों, इस महीने आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखने की विशेष जरूरत है। आपके पिता के स्वास्थ्य में इस माह कुछ नकारात्मक परिवर्तन आने की संभावना है और हो सकता है कि वो आपसे अपने स्वास्थ्य के लिए परिवर्तनों के बारे में बात ना करें, इसलिए आपको खुद अपने पिता के पास जाकर उनके हाल-चाल जानने चाहिए और अगर उनको ज़रूरत है तो कोई परेशानी है तो चिकित्सक के पास उनका इलाज ज़रूर कराएं। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो इस महीने वो आपसे किसी कीमती चीज़ की मांग भी कर सकते हैं। आपको उनकी इस मांग को पूरा करने से पहले ये ज़रूर देख ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि आपकी आर्थिक स्थिति पर तो इससे कुछ बुरा असर नहीं पड़ रहा। वही कुम्भ राशि के कुछ जातकों के बच्चे इस माह माता-पिता का सहयोग करने के लिए आगे आ सकते हैं। दोस्तों, कुम्भ राशि के कुछ जातक अपने परिवार के किसी सदस्य के साथ इस महीने विदेश घूमने भी जा सकते हैं। हालांकि इस यात्रा पर आपका खर्चा ज्यादा होने की संभावना है, लेकिन इससे आपको बहुत खुशी और तरोताजगी मिल सकती है। दोस्तों, चलिए अब जानते हैं एक उपाय जो इस महीने आप कर सकते हैं। दोस्तों, नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लोग सूर्योदय के समय श्री गणेश स्तुति का जाप करें। जी हाँ, ये जाप आपको फायदा दिला सकता है। तो दोस्तों, ये था नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का मासिक राशिफल। धन्यवाद।